नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। बिहार में पंचायत चुनाव का बिगुल फूक चुका है और चुनाव की तैयारियां भी शुरू हो गई है। इन सबके बीच बीते दिन आयोजित हुए कैबिनेट बैठक में पंचायत चुनाव के 11 चरणों में करवाए जाने की मंजूरी मिल गई है। कैबिनेट की बैठक से पहले राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव के आयोजन को 10 चरणों में करवाए जाने का ऐलान किया था, लेकिन वर्तमान परिस्थिति को देखते हुए पंचायत चुनाव को अब सरकार ने 11 चरणों में करवाने की बात कही है। हालांकि आयोजित होने वाले पंचायत चुनाव की एक और खास बात ये रही कि इस बार के पंचायत चुनाव में ऑनलाइन आवेदन करने की सुविधा भी दी गई है। कोविड 19 के माहौल को देखते हुए सरकार का यह निर्णय बेहद ही महत्वपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि ऑनलाइन आवेदन करने से सोशल डिस्टेंसिंग जैसे नियमों का पालन करना आसान होगा, जिसके तहत अब आप आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन अप्लाई आसानी से कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए वेबसाइट sec.bihar.gov.in पर जाना होगा। वहीं वोटरों के लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी की जाएगी। इस बार कोरोना संक्रमण के कारण ऑनलाइन और ऑफलाइन नामांकन पत्र भरने की व्यवस्था की जा रही है, जिसके परिणाम स्वरूप वोटर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच सात दो चार तीन पर जाकर संपर्क कर सकते हैं। राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से पटना सदर प्रखंड के पदाधिकारियों को प्रशिक्षण दिया गया है। इस दौरान सभी पदाधिकारियों को बताया गया है कि ऑनलाइन नामांकन भरने में आखिर किन किन बातों का ध्यान देना अनिवार्य है। जैसा कि आप सबको पता है कि इस बार छह पदों के लिए चुनाव का आयोजन होने वाला है, जिसके तहत चार पद पर ईवीएम के माध्यम से वोट डाले जाएंगे और दो पद पर बैलेट पेपर के माध्यम से वोट डाले जाएंगे, जिसके परिणाम स्वरूप ईवीएम के माध्यम से जिला परिषद, ग्राम पंचायत, मुखिया, पंचायत समिति और ग्राम पंचायत के वार्ड सदस्य का चुनाव होगा। वहीं बैलेट पेपर के माध्यम से सरपंच और पंच का चुनाव होगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, इस बार पंचायत चुनाव में 11 चरणों में वोट डाले जाने हैं। कैबिनेट ने पंचायत चुनाव का ऐलान कर दिया है। 24 सितंबर को पहले चरण का चुनाव होगा। इसके बाद 29 सितंबर, 8 अक्टूबर, 20 अक्टूबर, 24 अक्टूबर, 3 नवंबर, 15 नवंबर, 24 नवंबर, 29 नवंबर, 8 दिसंबर और 12 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। कमोबेश राज्य निर्वाचन आयोग की यही कोशिश है कि परामर्शी समिति के गठन के समय अवधि के समापन से पहले पंचायत चुनाव का आयोजन करवा लिया जाए। हालांकि चुनाव का आयोजन बहुत पहले ही हो जाता, मगर पहले ईवीएम के कारण फंसे मामले और फिर कोरोना की दूसरी लहर के कारण पंचायत चुनाव को स्थगित कर दिया गया था, जिसके बाद अब जाकर कैबिनेट की बैठक में हुई घोषणा के बाद उम्मीद यही जागी है कि चुनाव का आयोजन समय पर हो जाएगा। हालांकि इन सब के बीच राज्य निर्वाचन आयोग के सामने कोरोना की संभावित तीसरी लहर और बिहार में उत्पन्न हुई बाढ़ की परिस्थिति के रूप में दो बड़ी चुनौतियां मौजूद है। उम्मीद यही जताई जा रही है कि चुनाव आयोग इन सभी चुनौतियों को पार कर चुनाव का आयोजन समय पर करवा पाएगा। आपको बता दें, बिहार के अधिकांश जिले बाढ़ की चपेट में है। ऐसे में बाढ़ प्रभावित इलाकों के लोगों को पंचायत चुनाव में मतदान बूथ तक लाना एक बड़ी चुनौती होगी। हालांकि जानकारों की माने तो बाढ़ प्रभावित इलाकों में सबसे अंत में चुनाव का आयोजन करवाया जा सकता है। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।